इसमें बार मादर रहीम असलाम अलीकुम फ्रेंड वेल्कम बेक टू देशी अमरिकन माउं व्लाव कैसे हैं आप सब उमिदे के आप सब खरी हैसे होंगे मेरी तरफ से आप सब को बहुत बहुत ज़्यादा रमजान मुबारक और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखे यह चीजे में चॉप करके डालूगी मैंने प्यास लिए एक छी लिया और अध्रक अध्रक लसन लिया अध्रक एक इंच कर टुकड़ा लसन की चार जवे और एक हरी मिर्च यूसरब चीजों को मैं चॉप कर लूंगी अब यह सी बिचे मर्चे अब यह टालूंगी जीर और धनिया कुटावा काली में और में शाथ मश्चे πα्केमने नामक जाएगा और मसाली धिखा देते हैं यह यह मैं बसाल नों अर्ग त्रफ इदृ पून गराम मसारा 1 अषा 6 आप टी स्पून कुटीमिर्च मिरुंभ और लाल मिर्ष्टे दिये हाफ टेबिली स्पून मिर्चे बखर आप लोग अपनी मर्जी से डालिए कि आप कम जारदा कर सकते हैं मैं यहां पर थोड़ा सा चटपटे बनाऊंगी कर दो एक इंब दो पूस्टे प्यार लाशान चाप कर लीए चन्नी में डाल प्यारदा पानी दबा दबा के निकाल दिया यह सब्रक्रादा अ सारे मसाली भी दाल देंगे इसके बाद में नमक डालूंगी 1.5 तेबिली स्पून, काली मिर्ची बिल्कु थोड़ी सी डालूंगी मैं, साबु धन्य लिया था मैंने 1.5 तेबिली स्पून भरके और जीरा 1.5 तेबिली स्पून तब यह पे ड्राइर रोस करने के बाद मैंने इसे क्रेश करके इसके तो मैंने फ्रीज करने के बाद इसको प्लाइं चन्नी में डाल के दबा के देगां यह हम इसके अंदर डाल देगे केमें के अंदर अगर आपके पास फ्रेश है फ्रेश धनिया है तो बिल््कुल बारी पर इक चौप करके वह भी डाल सकतें टेबिली स्पून मैं दाल 1-1.5 टेबिलिस्पून मैंने मेदा डाला है और में मिक्स करूंगी क्योंकि मेरा कीमा फ्रीजर में रखा हुआ अगर आपका फ्रेश है कीमा तो आप मेदा इसकी बिकर सकते हैं इन सब चीज़ों के मैं अच्छी तरह गूंद लिया है बाकादा 2-3 मिरड में अच्छी तरह अब इसके कबाब बना लोंगी थोड़ा सार पानी लगा लगा के पानी भी लगा सकते हैं और वाइल भी लगा के इसके कबाब बना लोंगी मैंने सारी चीज़ों दाती में से अच्छी तरह मिक्स करूंगी मिक्स करने में 2-3 मिनट लगाऊंगी मैं अच्छी तरह मिक्स कर बश्यकस के और बुराइब क्बाब बनना लेंगे थोड़ा पाने लगा कर दिए आपनाया हें यह मैंने रशुड़ा सबसार डिफेंट स्टाइब अपना जाया है तो रफेंगारम कर लिए गरम नमारे के बाद मेरे शीखेंगे ब्येकर रख दी है और इसे हीट कर वह हूं आप चाहें तो इसे आग पे भी सेट कर सकते हैं खली हमें सेट करना इसको कि यह गिरे नहीं और अच्छी तरह ही सेट हो जाए तो हम इसके बाद इसको निकाल सकते हैं तो इसे में रख दी मैंने चूले को पर उसे चूले को फुल खॉल दिया और इसे हीट से में सेट कर रही हूं जब हमारे कबाव सेट हो जाएंगे तो यहां पर मेरे लिए एक तबाव और इस पर मैं थोड़ा सा तेल डाले एक से दो टेबिली स्पूर्ट अब हम इसको निकाल लेंगे और हलका सा फ्राइ कर लेंगे हलका फ्राइ करके आप इससे फ्रीजर में भी सेफ कर सकते हैं करेंगे हम हलका फ्राइ करेंगे जब इस पर गोल्डन कलर आ जाएगा तो हर तरफ से इसको गोल्डन कलर देंगे फिर उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और यह वाकी बहुत मज़े के बनेते बिल्कुल ऐसी लग रहते हैं जैसे भार के होटल के सीख कबाब है यह जिए अब निकाल लिए बहुत ही मज़े के हम बनेते इसे प्राड़े के सामना और रायता चंड़ी के साथ खाएं तो बहुत मज़ा आएगा तो अब आज की वीडिया आपको पसंद आएगी पसंद आए तो लाइक के जेगा को में देगा अपनी फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर केजेगा यह देगी बहुत मज़े की हमी बनेते और और जो कबा मुझे फ्रीज करना थे उनको मैंने लाइट हलका सा फ्राइग किया था जब ठंडे हो गए तो इसे मैं प्लास्टिक में रैपकर के उपा फ्रीजर में डाल दिया है तो इसे तरह आप भी कर सकते हूं अमीदे कि आज की वीडियो आपको पसंद आएगी पसंद आए तो प्लीज लाइक केजेगा कॉमेंट देजेगा अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर केजेगा पर इसके साथ इजाज़ा देजिए अपने अपने घरवालों को अमने प्रेंट्स को बहुत जादा खेगा झाल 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